Hey everyone, welcome to Ncert Easy Explanation. आज हम लोग mole concept के कुछ कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स यानी कि न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि what is the molarity of a solution, जिसका सॉल्यूशन का यहाँ पे हमको ऑलरेडी दिया हुआ है वॉल्यूम जो कि हमारा दस लीटर है, कंटेनिंग फाइव मोल्स ऑफ सॉल्यूट, यानी कि एक बेकर है उसके अंदर सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन के अंदर टोटल जो सॉल्यूशन का वॉल्यूम है वो हमको पता है कि वो दस लीटर है, और जो हमारा मोल्स ऑफ द सॉल्यूट है वो भी हमको पता है कि पाँच लीटर है। तो हमको बताना है कि मोलरिटी इस सॉल्यूशन का क्या होगा। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है बच्चों। देखो, जैसा कि हम लोग को पहले से पता है कि जो मोलरिटी होता है किसी भी सॉल्यूशन का, इसको हम लोग एम से डिनोट करते हैं। तो जो मोलरिटी होता है वो number of moles of the solute divided by volume of the solution in litre, यही हमारा बेसिक फॉर्मूला है मोलरिटी का। तो बस इसी फॉर्मूला पे रख दो। यहाँ पे ऑलरेडी तुमको दिया हुआ है मोल्स ऑफ द सॉल्यूट पाँच, और यहाँ पे मोलरिटी ऑफ द सॉल्यूशन हमको, मतलब जो सॉल्यूशन का वॉल्यूम है वो हमारा दस लीटर पहले से दिया हुआ है, तो वो हो जाएगा दस, और लीटर में ऑलरेडी है तो ये हमारा हो जाएगा वन बाई टू, यानी कि हाफ मोलर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हो जाएगा वन बाई टू, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव मोलर। ठीक है ना। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि एक सॉल्यूशन है जिसके अंदर पाँच मोल सुक्रोज है, ठीक है, सुक्रोज का जो मोल है वो पाँच है, और ये, ये इसका जो सॉल्वेंट का जो मतलब वेट है वो हमारा पाँच सौ ग्राम है। तो बताना है कि मोललिटी ऑफ द सॉल्यूशन क्या होगा, यानी कि सॉल्यूशन की मोललिटी क्या होगा। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है बच्चों। इसमें है कि जो मोललिटी को हम लोग स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, इसका जो बेसिक फॉर्मूला होता है वो ये है कि number of moles of solute divided by mass of the solvent. Solvent का हमको यहाँ पे मास लेना है, लेकिन इन किलोग्राम केजी में लेना है। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है बच्चों, न्यूमेरिकल्स बहुत हार्ड्स नहीं है। तो देखो इसमें भी उसी फॉर्मूले पे हम रख देंगे, तो इसमें अगर हम रखेंगे तो हमारा जो मोललिटी हो जाएगा बेसिक है, मोल्स ऑफ द सॉल्यूट हमारा दिया हुआ है पाँच, सुक्रोज यानी सुक्रोज है इसमें, और जो सॉल्वेंट का यहाँ पे वेट है वो हमारा पाँच सौ ग्राम है, लेकिन because कि इसमें बोला गया है कि केजी में चाहिए तो हम इसको वन और डिवाइडेड वन थाउजेंड, यहाँ पे वन थाउजेंड लेकिन माइनस में इस तरह से भी लिख सकते हैं, या फिर इसी चीज़ को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो फाइव हो जाएगा, ये पाँच सौ ग्राम है, किलो में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, हाफ के जी है, तो वन अपॉन टू इसको लिख सकते हैं, is equals to be ten, यानी कि जो मोललिटी ऑफ द सॉल्यूशन हो जाएगा वो हमारा टेन मोलल, मोलल, ठीक है। तो ये हमारा बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था। इसके अलावा अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है, बहुत ही पता नहीं कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, वही क्वेश्चन यहाँ पे है कि व्हाट इसमें से ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, बताना है कि टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट, यानी कि टेम्परेचर अगर बदलेगा तो कौन इसमें इंडिपेंडेंट रहेगा। तो देखो बच्चों, ये इसमें सिंपल सी बात है, टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट बोले यानी कि टेम्परेचर अगर हम लोग चेंज करेंगे तो कौन है जो नहीं बदलेगा। तो मोलरिटी के बारे में हम लोग को ऑलरेडी पता है कि मोलरिटी का फॉर्मूला क्या होता है, number of moles of the solute और वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन। तो देखो वॉल्यूम है यानी कि टेम्परेचर बदलेगा तो वॉल्यूम चेंज हो जाएगा, इसका मतलब कि ये तो बदलेगा, यानी कि ये इसका ऑप्शन नहीं होगा। मोललिटी क्या होता है कि मोल्स ऑफ द सॉल्यूट और मास ऑफ द सॉल्वेंट, यानी कि मास है तो ये तो टेम्परेचर बदलेगा तो ये चेंज नहीं होगा, इसका मतलब कि एक ऑप्शन हमारा ये है मोललिटी चेंज होगा। दूसरा हमारा मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन भी चेंज होता है, सॉरी चेंज नहीं होता है क्योंकि उसके अंदर वॉल्यूम जैसी कोई चीज़ नहीं है, कोई भी ऐसा चीज़ नहीं। मोल फ्रैक्शन बेसिकली क्या होता है बच्चों, तो मोल फ्रैक्शन होता है कि एन वन यानी कि किसी दिए हुए इसका जब कंप्लीट वीडियो आएगा तो उसमें मैंने बताया हुआ है कि मोल फ्रैक्शन होता क्या है, लेकिन यहाँ पे होता है कि N one by N one plus N two, तो इसमें भी है कि चेंज होने वाला कोई भी क्वांटिटी नहीं है, तो इस हिसाब से ये भी चेंज नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन में दो ऑप्शन सही है, मोललिटी भी होगा और मोल फ्रैक्शन भी होगा, दोनों ही इंडिपेंडेंट होते हैं। तो ये बहुत ही बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस थे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.